और अब खबरें विस्तार से। दीपावली के मौके पर jabalpur के महालक्ष्मी मंदिर में भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। न सिर्फ jabalpur बल्कि दूसरे शहरों से भी भारी संख्या में यहाँ श्रद्धालु मां के दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। कलचुरी काल में बने इस ऐतिहासिक मंदिर की प्रतिमा का स्वरूप अद्वितीय है। यहाँ सूरज की पहली किरण पड़ते ही प्रतिमा का रंग बदल जाता है। कहा जाता है मंदिर का निर्माण श्री यंत्र और कमल की आकृति पर आधारित है। ये यंत्र साधना का केंद्र भी है। दीपावली पर भक्तों की मान्यता है अमावस्या की रात में मां के चरणों में दीप जलाने से धन धान्य की प्राप्ति होती है।
सनातनी परंपरा में अमावस्या की रात को लक्ष्मी पूजन किया जाता है। दीपावली में लक्ष्मी पूजन का एक अलग महत्व है। लक्ष्मी और श्री गणेश जी की पूजन करने से ऐसी मान्यता है कि आपकी समृद्धि के द्वार खुलते हैं। लोग अपने घरों में लक्ष्मी पूजन करते हैं, गणेश प्रतिमा विराजमान करते हैं, लेकिन कुछ सिद्ध स्थान होते हैं जहां पर जाकर पूजा करने का एक अलग ही महत्व होता है। उसी तरह से एक सिद्ध स्थान jabalpur में है, यह है महालक्ष्मी मंदिर। यूं तो भारत में कई महालक्ष्मी मंदिर हैं, लेकिन इस मंदिर का एक अलग महत्व है क्योंकि यहाँ महालक्ष्मी की सिर्फ अकेली मूर्ति है। इस महालक्ष्मी मंदिर को बताया जाता है कि 1100 वर्ष पूर्व बनाया गया था और इसके बाद यहाँ पर तंत्र सिद्धि भी की जाती थी। इस मंदिर में लगातार भक्त दीपावली की रात को पूजन करने आते हैं और मान्यता ऐसी है कि यहाँ मांगी गई जो मान्यताएं हैं वो पूरी होती हैं। प्रायः लोग धन की सिद्धि लेके यहाँ पहुंचते हैं। तो jabalpur के इस ऐतिहासिक पचमठा महालक्ष्मी मंदिर की कथा हम आपको सुनाने जा रहे हैं। कलचुरी कालीन में निर्मित यह महालक्ष्मी मंदिर jabalpur के ऐतिहासिक आधार ताल तालाब के नज़दीक है। इस समय इस तालाब की हालत बहुत अच्छी तो नहीं है, लेकिन उसके बाद भी पर्यावरणीय दृष्टि से इसे सुधारने के पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। इस तालाब में सिंगाड़े के साथ कमल की भी आ, खेती की जाती है और दीपावली के समय जो कमल की पूजन की जाती है वह इस तालाब में बड़ी मात्रा में मिलते हैं। यहाँ सफ़ेद और गुलाबी रंग के कमल प्रायः पाए जाते हैं। यह मंदिर पचमठा मंदिर के नाम से भी प्रसिद्ध है। इसके पीछे मुख्य कारण यह है कि इस मंदिर में पांच गुंबज हैं।
ये पांच गुंबज जो अभी दिख रहे हैं, उसमें एक मुख्य गुंबज है और इसके चारों तरफ चार गुंबज और बनाए गए हैं। वर्गाकार इस मंदिर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह अष्टपलक की कमल के आकार की आकृति में बनाया गया है। इस मंदिर की जो विशेषता है और जो इसका इतिहास है वह भी बहुत पुराना है। मुगल शासक औरंगजेब की सेना ने इस मंदिर में आक्रमण किया था, क्योंकि उन्हें ऐसी जानकारी थी कि इस महालक्ष्मी मंदिर का जो सिद्ध पीठ है उस मूर्ति के नीचे बहुत सारा खजाना है और आक्रांता जो थे, मुगल शासक थे, वह भारत में जगह-जगह खजाने की खोज करते थे। उसी को खोजते हुए वे इस मंदिर पे भी पहुंचे और उन्होंने आक्रमण किया, लेकिन इस मंदिर को ना तो वो क्षतिग्रस्त कर पाए और ना ही आ, कोई खजाना खोज पाए। ये जरूर था कि उन्होंने बहुत सारी मूर्तियों को खंडित कर दिया था। खंडित हो जाने के बाद एक बार फिर भारतीय श्रद्धालुओं ने इस मंदिर का पुनर्निर्माण शुरू कराया और यह आज भी एक विराट स्वरूप में हमारे बीच है। एक समय श्रद्धालु इस मंदिर में तंत्र साधना भी किया करते थे। ऐसा कहा जाता है कि तंत्र साधना के लिए यहाँ सभी सिद्धियां प्राप्त हो जाती थी। लोग रात भर और कई लोग कई महीनों तक अनवरत साधना किया करते थे। लेकिन अब समय बदल गया है। साधना करने वाले यहाँ नहीं होते हैं, तंत्र साधना करने वाले अब सादी साधना और प्रार्थना करने वाले होते हैं। इस मंदिर की कई विशेषताएं हैं। इस मंदिर में जो आले बनाए गए हैं, इसमें अलग-अलग तरह की मूर्तियों को उकेरा गया है। ये पहचानना ज़रा मुश्किल हो जाता है कि ये कौन सी मूर्तियां हैं, क्योंकि जब मुग़ल सेना आई थी तो मुग़ल सेना ने इन मूर्तियों को खंडित कर दिया था। लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि मंदिर के चारों तरफ देवियों की मूर्तियां उकेरी गई हैं। अंग्रेज शासक भी इस मंदिर में पहुंचे थे, लेकिन मुगलों ने जो खंडित की थी मूर्तियां उसे वे भी रिस्टोर नहीं कर पाए और अभी तक इसी तरह से खंडित मूर्तियों को ही यहाँ रखा गया है। ये मूर्तियां बताते हैं कि तंत्र साधना में काम आती थी, लेकिन अब ना तांत्रिक हैं ना तंत्र साधना।
इसलिए अब ये जो मूर्तियां बनाई गई हैं इन्हें पूजित नहीं है और लोग अपने आप उसके दर्शन करते हैं। और इस मामले में ये बता सकते हैं, हम पंडित जी से आगे भी बात करेंगे कि ये कौन-कौन सी मूर्तियां यहाँ उकेरी गई थी। जैसे ये नरसिंह भगवान की मूर्ति देखने में प्रतीत होती है, लेकिन सभी मूर्तियों के चेहरे और जो चिन्ह हैं वो खंडित कर दिए गए थे। ये ऐसा लगता है ये बजरंग बली की मूर्ति होगी। इस मंदिर के अब हम गर्भगृह में प्रवेश करेंगे। मंदिर का गर्भगृह एक पाषाण का जो बहुत पुराना तरीका होता है वो उससे बनाया गया है। इस तरह की कलाकृतियाँ खजुराहो और अन्य मंदिरों में देखने मिलती हैं। इसी से हमें समझ में आता है कि ये जो मंदिर है वो ग्यारह सौ या बारह सौ या हज़ार वर्ष पूर्व बनाया गया था, क्योंकि ये जो कलाकृतियाँ और ये जो बनाने का तरीका है ये बहुत पुराना तरीका है। पत्थर को काट कर मूर्तियाँ उकेरी जाती हैं और इसमें अलग-अलग तरह की जो मूर्तियाँ उकेरी गई थी इन्हें भी मुगल शासकों ने खंडित करने का पूरा प्रयास किया था। महालक्ष्मी के इस मंदिर के मुख्य जो देवी हैं माता महालक्ष्मी, उस गर्भगृह में हम प्रवेश कर रहे हैं। तो गर्भगृह में प्रवेश करने के लिए एक सीढ़ी से हमें अंदर प्रवेश करना होता है। गर्भगृह में प्रवेश करते ही एक सकारात्मक ऊर्जा हमें मिलती है। ये जो गोल गुंबज बनाया गया है और इसमें जिस तरह से गुंबज के चारों तरफ जो कंगूरे बनाए गए हैं और ये जो आकृति बनाई गई है यह श्री यंत्र की तरह आकृति है। मंदिर के अंदर भी जो नक्काशी की गई है, पूरा मंदिर पाषाण से निर्मित किया गया है। इसीलिए जब अंग्रेजों ने इसे, मुगलों ने इसे तोड़ने की कोशिश की थी तो इसका कुछ भी परिवर्तन नहीं कर पाए थे। देवी लक्ष्मी का जो स्वरूप सामने है यह अद्वितीय स्वरूप है और सूर्य की किरणें पड़ने से इसका जो रंग है वो कई बार परिवर्तित होता है। अपने आप जैसे जैसे सूर्य का उदय होता है और सूर्य अस्त होता है, इस दौरान इस मूर्ति का जो रंग है ये तीन से चार बार परिवर्तित होता है। हम पंडित जी से जानेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। पंडित जी ये बताइए कि ये जो मंदिर है इसका क्या इतिहास है और ये जो मूर्ति है इसका क्या इतिहास है, कैसे इसका रूप परिवर्तित होता है?
यह जो मंदिर है प्राचीन मंदिर है, ये कलचुरी कालीन मंदिर है, लमसम 1100 वर्ष पुराना। पुरातत्व वालों ने इसको खोज भी किया तो चौदहवीं शताब्दी के लमसम उनने बताया, लेकिन ये जो चौखट की जो बनावट है ये कलचुरी कालीन है। जब आपने अंदर प्रवेश किया तो बाहर जब बाहर सब अंदर प्रवेश करें, विशाल श्रीयंत्र बना हुआ है। श्रीयंत्र के चार दरवाजे होते हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। जब आप भ्रमण करेंगे, मंदिर का परिक्रमा लगाएंगे आप, चारों दरवाजे आपको मिलेंगे, बिल्कुल सेम जैसा श्रीयंत्र का नाप होता है। आप जब गर्भगृह अंदर प्रवेश करने के लिए जब प्रयत्न करेंगे आप, तो आप चौखट जब आपको बाहर मिलेगी उसमें गजलक्ष्मी विराजमान है। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, गजलक्ष्मी विराजमान है और दोनों चौखट के बाजू में सिंह विराजमान है और वहाँ बीचों बीच शिव ध्यान मुद्रा में बैठे हुए हैं। और यहाँ पर मुगल जो औरंगजेब था उसने मूर्ति खंडित करने का प्रयत्न किया और मूर्ति बाहर खंडित भी मिलेगी आपको। और जैसे ही आप अंदर प्रवेश करेंगे आप, तो बाहर अंदर जब गर्भगृह प्रवेश करेंगे तो अष्टदल कमल पूरा विशाल श्रीयंत्र बना हुआ है। श्रीयंत्र खांचों पर परिवर्तित होता है, मेरू रूप में, पूरा मेरू रूप में बना, बना मंदिर है। बारह राशि नवग्रह पे बना हुआ है, बारह खंभ पूरे बने हुए हैं नाप का, और नवग्रह पूरे यंत्र बने हुए हैं। बारह राशि नवग्रह पे आधारित मंदिर है और ऊपर विष्णु यंत्र है, सीधे बीच गर्भ गुम्बज के सीधे आप देखेंगे तो आपको विष्णु यंत्र मिलेगा। चार चक्र ऊपर हैं, तीन चक्र नीचे हैं, सात चक्रों का विष्णु यंत्र बना हुआ आपके सामने। सामने माँ लक्ष्मी विराजमान, राजराजेश्वरी विराजमान है। गर्भगृह से बाहर की लंबाई लमसम साठ से सत्तर फीट की लंबाई है। जब सूर्य उदय होता है तो सूर्य उदय की पहली किरण माँ के चरणों में पड़ती है, चरणों में पड़ने के बाद चेहरे पे पड़ती है, और जब चेहरे में सूर्य की किरण पड़ती है ना, तो माँ का सब स्वर्णमय बन जाता है, पूर्ण स्वर्णमय दिखेंगे, दिव्य स्वर्णमय दिखेंगी माँ साक्षात। जब कभी कभी सुबह आप देखेंगे तो माँ का स्वरूप सफ़ेद समझ में आएगा, बिल्कुल सफ़ेद। दोपहर में कभी पीलापन भी महसूस होता है और कभी शाम को श्यामल रूप समझ में आता है। और संध्या समय तो कहते हैं माँ लक्ष्मी का आगमन का प्रवेश होता है। तो मैं निरंतर सत्रह अठारह वर्षों सेवा कर रहा हूँ, मैं खुद देखता हूँ, अनुभव करता हूँ, भक्त जो लगातार नित्य आते हैं, सफ़ेद सुबह माँ का स्वरूप अलग रहेगा, बस शाम को माँ दिव्य रूप में दर्शन देती है। बस सत्ता है कि वास्तव में लक्ष्मी का आगमन होता है। यहाँ अगर व्यक्ति साधना का केंद्र है, साधना की ऊर्जा स्रोत बना हुआ है, जैसे आप अंदर प्रवेश करेंगे एक अलग शांति अनुभूति आपको महसूस होना शुरू हो जाएगी। और यहाँ अंदर साधना के केंद्र जब बैठेंगे आप ध्यान मुद्रा में, तो बहुत जल्दी आपको साधना और सिद्धि दोनों प्राप्त हो जाएगी, बहुत जल्दी ध्यान मग्न हो जाएंगे आप। सात शुक्रवार का व्यक्ति सच्चे मन से आ जाता है यहाँ पर, तो व्यक्ति की मनोकामना पूरी हो जाती है। बड़ा सा बड़ा गरीब दरिद्र जिसके पास खाने को अन्न का दाना भी नहीं है ना, उसे मैंने बनते हुए देखा है ये राजेश्वरी कृपा से। आज भी लोग बीसों वर्षों से आ रहे हैं। दीपावली में आज धनतेरस है, आज धन्वंतरी और कुबेर भगवान का पूजन विशेष किया जाएगा।
दीपावली में सुबह चार बजे से माँ का महाभिषेक किया जाएगा। समिति के हमारे पदाधिकारी रहते हैं मंदिर के। उसके पश्चात निरंतर भक्त लग रहे आते रहेंगे। रात्रि के एक बजे के बाद माँ का पंचमेवा से सहस्त्र अर्चन किया जाएगा भक्तों के द्वारा। उस समय गर्भगृह में कम से कम 200-300 लोग अंदर विराजमान रहते हैं, अंदर बाहर बैठे रहते हैं बाहर, इतनी भीड़। सुबह के साढ़े तीन तीन बजे माँ का 501 श्रीफल से आहुतियाँ होती हैं। उसके पश्चात सुबह साढ़े चार बजे माँ की मंगल आरती की जाती है प्रातःकालीन, और सुबह छः साढ़े छः बजे मंदिर फिर बंद होता है। और यहाँ अखंड ज्योत और मानता का नारियल रखा जाता है। बीच बीच में माँ के पर्व होते रहते हैं। शहरवासियों से निवेदन है, राजऋषि हमारे मध्य विराजमान है, आकर दर्शन कर अपने जीवन को धन और सफल बनाएं।
ये बताइए कि जो इसका इतिहास है वो लगभग 1100 वर्ष पुराना है, कलचुरी कालीन है ये, लोगों की मान्यताएं भी पूरी होती।
जी बिल्कुल बिल्कुल
सामान्य तौर पे जो महालक्ष्मी के मंदिर हैं उन मंदिरों में और भी प्रतिमाएं होती हैं।
जी।
ऐसा जानकारी है कि ये एकमात्र मंदिर है जहाँ सिर्फ लक्ष्मी माँ की मूर्ति स्थापित है।
ये हाँ ये jabalpur में इकलौता मंदिर था विशाल से अंदर महालक्ष्मी विराजमान है। और मेरे ख्याल से मुझे जैसा मुझे ज्ञात है कि Madhya Pradesh में पहला मंदिर इतना विशाल है, श्री अंदर बना हुआ और माँ लक्ष्मी विराजमान अकेले रूप में विराजमान राजेश्वरी ये अकेली है। jabalpur में ऐसा कोई मंदिर नहीं बना जो अकेला हो, माँ खुद विराजमान है, विष्णु के रूप में यंत्र विराजमान है।
और क्या विशेषता है इस इस परिसर की? यहाँ पहले तंत्र साधना भी की जाती थी।
हाँ,
ये जो बाहर मूर्तियाँ बनी हैं ये सब खंडित कर दी गई, तो ये ये योगनियाँ थी।
योगनियाँ हैं, योगनी सारी योगनियाँ हैं। और तांत्रिक इसलिए कहा जाता है कि यहाँ सिद्धियाँ बहुत जल्दी मिलती हैं। आप साथ सात्विक सिद्धि कर लें चाहे गलत सिद्धि कर लें, गलत सिद्धियाँ होने में खुद का नुकसान है और सात्विक साधना सिद्ध करेंगे तो राजा श्री कृपा को पाएंगे। तो पहले लोग यहाँ पर क्या होता, जब लोग आते नहीं थे, ज़्यादा मंदिर में लोग जानते नहीं थे, तो तांत्रिक साधना करने के लिए आते थे लोग। लेकिन जब जैसे जैसे माँ की महिमा का बखान हुआ, प्रचार हुआ, लोग यहाँ के जागरूक हुए, समितियों ने मंदिर संभाला और व्यवस्थाएं सब संभली, तो आज तांत्रिक साधना तो नहीं होती, पर साधना होती जरूर होती, सात्विक साधना होती है। इनको मनाने के लिए हर पुष्य नक्षत्र में श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त, कनकधारा, महालक्ष्मी और महालक्ष्मी का सहस्त्रार्चन किया जाता है। हर गुरु पुष्य नक्षत्र में, हर पुष्य नक्षत्र में माँ का होता है।
जी, ये और जो श्री कृष्ण जी की मूर्ति स्थापित है, शंकर जी की मूर्ति स्थापित है, गणेश जी स्थापित है, और कौन-कौन सी मूर्तियाँ हैं?
हाँ, ये तो गोपाल जी विराजमान हैं। भागवत जब होती है, मैं खुद एक कथावाचक हूँ, तो साथ में गोपाल जी आते हैं, इनकी सेवा होती है। जहाँ माँ लक्ष्मी है तो कहते हैं गोपाल की आराधना करने से, नारायण की आराधना करने से माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। माँ लक्ष्मी की अकेले आप साधना करेंगे, अकेले आराधना करेंगे, अकेले आह्वान करेंगे, तो माँ लक्ष्मी को पाने में थोड़ा सा आपको मुश्किल जाएगी। अकेले लक्ष्मी कभी नहीं आती है, है ना। लेकिन नारायण के साथ जब लक्ष्मी को आप भजेंगे ना, माया को सब कोई भजे, और माधव भजे ना कोई, और जो कदापि माधव भजे तो माया चेरी हो। नारायण के साथ जब लक्ष्मी का वाहन करेंगे आप तो लक्ष्मी हंस करके चल करके आएगी आपके साथ। इसलिए गोपाल जी विराजमान हैं आपके बीच में, और सूक्ष्म रूप में लक्ष्मी नारायण विराजमान है, क्योंकि माँ का श्रृंगार हफ्ते में एक बार होता है। हर शुक्रवार को माँ का स्नान होता है, अभिषेक होता है, क्योंकि दिव्य मूर्ति है, उससे नित्य अभिषेक नहीं किया जा सकता, नित्य स्नान नहीं कराया जा सकता कि जो प्रतिमा वो पत्थर है बहुत प्राचीन है, क्योंकि इस पत्थर को कोई जान नहीं पाता कि मार्बल है क्या है, मैं भी नहीं जानता हूँ। जब कभी स्पर्श करते हैं ना, ऐसा महसूस होता है जैसे किसी मनुष्य के पैर दबा रहे हैं, ऐसा महसूस होता है। तो इसलिए इनको छेड़खानी ज़्यादा नहीं करते हम लोग, बस सूक्ष्म रूप में विराजमान कराते हैं, शुक्रवार को स्नान कराते हैं, बाकी मूर्तियों का स्नान करा के नित्य पूजन करते हैं।
हम कुछ भक्तों से भी चर्चा करेंगे कि आ, वो आज इधर आए हैं तो क्या सोचकर आए हैं, क्या है। भाई साहब, आज लक्ष्मी मंदिर आप पधारे हैं।
जी, ये हमारे jabalpur में बहुत ही हम लोग सौभाग्यशाली हैं कि महालक्ष्मी मंदिर का हमारे आधारताल में आ, मंदिर है और हम नित्य इधर जब भी चाहे दशहरा हो चाहे दिवाली हो, कुछ वर्षों से मैं आ रहा हूँ और माँ का आशीर्वाद पूरा है।
आपको मिलता है।
जी बिल्कुल।
बताइए साहब।
सर मैं आधारीताल में रहता हूँ। मेरा नाम राम प्रसाद केवट है। मैं क्या है कि कम से कम ये बीसों साल हो गए हैं यहाँ माँ माँ के दर्शन करने के लिए आता हूँ और जो भी उनसे विनती करता हूँ तो वो उसकी मतलब कि पूर्ति करते हैं कामना।